नमस्कार, स्वागत है आपका nation news में और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बात करेंगे बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर, क्योंकि बिहार विधानसभा चुनाव की तारीख अब नजदीक आती जा रही है और जैसे जैसे ये तारीख नजदीक आ रही है वैसे ही चुनाव की सरगर्मियां जो हैं वो तेज हो गई हैं और इस क्रम में बिहार में हर एक राजनीतिक दल के कार्यकर्ता, नेता बिहार के कोने कोने में जाकर चुनावी जनसभाओं को संबोधित करने में लगे हैं और अब इसी क्रम में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी बिहार आ चुके हैं। जी हां, pm modi अब बिहार आ चुके हैं और बिहार आते के साथ सबसे पहले उन्होंने सासाराम में जनसभा को संबोधित किया है और अपने संबोधन में pm modi ने भोजपुरी भाषा का इस्तेमाल किया है। भोजपुरी में उन्होंने सासाराम की जनता से बात की है और आपको बता दें कि pm modi का आज तीन जगह जनसभा होना है, जो कि सबसे पहले सासाराम में, फिर भागलपुर में होगा और फिर गया में भी pm modi ने जनसभा को संबोधित करना है। और आपको बता दें कि सासाराम में pm modi का भव्य स्वागत बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया। सबसे पहले नीतीश कुमार ने जनसभा को संबोधित किया, उसके बाद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सासाराम की जनता को संबोधित किया। और अब जैसे जैसे वक्त कम बीतता जा रहा है, अब देखना यह है कि 10 नवंबर को आखिर सरकार बिहार में किसकी बनेगी, क्या एनडीए की सरकार होगी या किसी और अन्य राजनीतिक दल की पार्टी की सरकार बनेगी। अब ये देखना होगा 10 नवंबर को। सबसे पहले मैं जाते जाते आपको बता दूं दर्शकों कि तीन दिन, ये आप नोट कर लीजिए, 28 अक्टूबर को पहला मतदान होना है, 3 नवंबर को दूसरा मतदान होगा और सबसे आखिरी मतदान 7 नवंबर को होगा। और 10 नवंबर वो ऐतिहासिक दिन आएगा जब पता चल जाएगा आखिर कि बिहार में सरकार आखिर किसकी बनेगी, क्या एनडीए की सरकार बनेगी या किसी अन्य पार्टी की सरकार 10 नवंबर को बनेगी। ये 10 नवंबर को देखना है। लेकिन अब pm modi भी चुनावी जनसभा को संबोधित करने में लग गए हैं और बिहार आ चुके हैं pm modi. अब देखना यह है कि क्या pm modi की ये जनसभाएं एनडीए सरकार को मदद करती है इस बार के चुनाव में। फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, देखते रहिए nation News. नमस्कार।